Hello everyone, welcome to my YouTube channel Uppcl executive assistant exam. जैसा कि आप जानते हैं, इसका एग्ज़ाम जो है तीस नवंबर तक चलने वाला है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, क्या लेवल है क्वेश्चंस का और किस सेक्शन पे आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम डिटेल एनालिसिस करेंगे और कैसे क्वेश्चंस कल के paper में अर्थात सेकेंड डे की सेकेंड शिफ्ट में कैसे क्वेश्चंस आए हुए थे, यहाँ पे हम चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कंप्यूटर की कि कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे हैं। तो मैं बता दूं कि कंप्यूटर में जैसा कि आपको सर्वविदित था कि जो क्वेश्चन ज़्यादा हैं वो एम एस ऑफिस से आएगा, तो इस बार भी एम एस ऑफिस से ज़्यादातर क्वेश्चन आ रहे हैं और यहाँ से लगभग बीस से बाईस क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप एम एस ऑफिस अगर नहीं पढ़े हुए हैं तो एम एस ऑफिस को पढ़ लीजिएगा। और एम एस ऑफिस में भी आ, मेरे शिफ्ट में जो था वो एम एस ऑफिस दो हज़ार सात की बात से ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए थे। दो हज़ार तीन से लगभग दो तीन क्वेश्चन थे और बाकी सब सारे क्वेश्चन दो हज़ार सात से थे। तो आप एम एस ऑफिस का आ, नया वर्जन ही पढ़िएगा। साथ ही साथ कंप्यूटर में जो है आपका शॉर्टकट की बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। शॉर्टकट की मेरे शिफ्ट में जो है लगभग तीन से चार क्वेश्चन पूछे हुए थे, जिसमें आपका एक था कि प्रेजेंटेशन के दौरान अगर नई स्लाइड ऐड करनी हो तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होगा। साथ ही साथ ईमेल से जो है क्वेश्चंस आ रहे हैं। जैसे मेरे शिफ्ट में क्वेश्चन हुआ था कि अगर ईमेल भेजना हो तो जैसा कि आप जानते हैं सीसी होता है, ठीक है, तो इन सब के टर्म के बारे में पूछ रहा है कि क्या होता है, कार्बन कॉपी क्या होता है और कैसे हम भेजते हैं तो वो सभी लोगों को दिखाई देता है, और कैसे भेजते हैं तो केवल आ, किसी एक ही व्यक्ति को दिखाई देता है, ठीक है। तो ईमेल से जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जा रहे हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि कंप्यूटर में जो है वो क्वेश्चंस जो हैं घुमा के पूछे जा रहे हैं और इस क्वेश्चन ऐसे आ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है या फिर कौन सा कथन सत्य है। तो जो क्वेश्चंस हैं वो डीपली हैं, तो आप अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। कंप्यूटर के बारे में अगर आप मुझसे पूछेंगे कि आप अगर अभी तक स्टडी नहीं किए हुए हैं तो कहाँ से करें, तो एक है अरोरा सर, ठीक है, उनकी वीडियो है एम एस ऑफिस की, आप उसको देख लीजिए। वो वीडियो लगभग चार घंटे की होगी, दस वीडियो हैं, ठीक है, जिसमें से आप M S office, M S Excel और पावर पॉइंट इन तीनों को पढ़ लीजिएगा। आपके लगभग चार घंटे के वीडियो बनेंगे और फास्ट मोड में देखेंगे आप तो दो से ढाई घंटे आप देख लेंगे उस वीडियो को। आप देख लीजिएगा, आपको वहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन फंसेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं जीएस की। तो जीएस में जो क्वेश्चंस का लेवल है लगभग चार से पाँच जो है करंट अफेयर्स है। करंट अफेयर्स पे आप आप फोकस मत कीजिएगा क्योंकि करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वे उड़ते हुए हैं। दो तीन क्वेश्चंस तो सॉरी एक दो क्वेश्चंस तो सही हैं, बाकी सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं कि समझ नहीं आ रहा है कि क्या पूछना चाहा है।
साथ ही साथ एक एक क्वेश्चन मेरे में आया हुआ था हिस्ट्री से कि सूरकोटदा कहाँ पे स्थित है, जैसा कि जानते हैं गुजरात में स्थित है। साथ ही साथ अकबर से आया हुआ था कि दीन इलाही धर्म की शुरुआत कब की गई थी, तो आपको जानकारी होगा कि पंद्रह सौ बयासी में की गई थी। साथ ही साथ पॉलिटी, पॉलिटी जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पॉलिटी से लगभग चार से पाँच क्वेश्चन आ, आ रहे हैं। एक क्वेश्चन मेरे में संशोधन से आया हुआ था कि किस संशोधन के द्वारा गोवा को राज्य बनाया गया था, और एक क्वेश्चन आया हुआ था कि कैग, कैग किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। साथ ही साथ एक क्वेश्चन जो आया हुआ था वो भाषा से आया हुआ था कि निम्नलिखित में से कौन सी भाषा हमारी आठवीं अनुसूची में नहीं है, ठीक है। तो उसमें जो बाकी जो ऑप्शंस थे वे जो लास्ट में जो ऐड हुए चार भाषा है वे थे, और एक, एक जो ऑप्शन है वो डिफरेंट था, तो वो उसका सही आंसर था, ठीक है। साथ ही साथ एक क्वेश्चन आया हुआ था कि आपका किस राज्य में द्विसदनात्मक संसदीय व्यवस्था नहीं है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि आप पॉलिटिक्स के क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। और एक क्वेश्चन आया हुआ था कि यूनेस्को द्वारा किस नृत्य नृत्य को अभी हाल ही में मान्यता प्राप्त की गई है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस जो हैं ये जीएस से आ रहे हैं। जीएस का जो लेवल है आप मॉडरेट कर सकते हैं। पाँच से छः क्वेश्चंस जो है वे हार्ड हैं, बाकी सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसे आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसा जीएस आ रहा है। अब बात करते हैं हिंदी की। तो हिंदी के जो क्वेश्चंस हैं, ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वे मुहावरे और लोकोक्तियाँ आ रहे हैं, ठीक है। तो मुहावरे और लोकोक्तियाँ ऐसे आ रहे हैं जो बाहर तक आपको याद नहीं रहने वाला है। हाँ, अगर आपने मुहावरे लोकोक्ति पहले पढ़ी हुई है तो पढ़े हुए नहीं आने आ, आने वाले एग्जाम में, लेकिन अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की हुई है तो आप उसको कर ले जाएंगे, क्योंकि ऑप्शंस जो हैं वो करीब हैं, लेकिन अगर आप डीपली जानते होंगे चीज़ों को तो आप मुहावरे लोकोक्ति कर जाएंगे। और अगर आप चाहते हैं इसको पढ़ना तो आप यू पी ट्रिपल एस की जो बुक आती है, ठीक है, उससे मत पढ़िएगा, क्योंकि ईजी आपके नहीं आने वाले हैं। आर ओ ए आर ओ के जो मुहावरे आते हैं जैसे उसमें वैसे आ रहे हैं एग्जाम में, ठीक है। साथ ही इसमें वाक्य शुद्धि से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। वाक्य शुद्धि से लगभग मेरे शिफ्ट में बारह से तेरह क्वेश्चन रहे होंगे, जिसमें क्रमबद्ध करने के लिए आ रहा था कि को, कौन सा क्रमबद्ध तरीके से सही है या फिर को, को, कौन से वाक्य में क्रिया के अनुसार वाक्य सही है, और ऐसे ही सारे क्वेश्चन आ रहे थे, ठीक है। साथ ही साथ हिंदी में आपका जो पहले रस छंद अलंकार था उसका वेटेज जीरो रहा मेरे एग्जाम में, ठीक है। मेरे एग्जाम में रस छंद और अलंकार से एक भी क्वेश्चन नहीं आया, संधि से एक भी क्वेश्चन नहीं आया, समास से एक भी क्वेश्चन नहीं आया। जो क्वेश्चन सारे थे वे यहीं से थे, वाक्य शुद्धि, ठीक है, और सिनोनिम्स पर्यायवाची, ठीक है। तो पर्यायवाची के लिए आप लूसेंट पढ़ लीजिए, वो पर्याप्त है, क्योंकि पर्यायवाची जो आ रहे हैं वो इजी जी आ रहे हैं। और तत्सम तद्भव, ठीक है, तत्सम तद्भव जो आ रहे हैं वे दो तीन तो सही हैं, बाकी जो दो तीन क्वेश्चन हैं वे बहुत ही टफ हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव नहीं है या फिर निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम नहीं है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछ ले रहा है।
हालांकि हिंदी का जो लेवल कहें तो 55 में से 45 क्वेश्चन के आसपास आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। जो माथा पच्ची है वो 10 क्वेश्चन के लिए ही है। अब हम बात करते हैं रीजनिंग की कि रीजनिंग कैसी आ रही है। तो सच कह रहा हूँ मेरे दोस्त कि मैंने सोचा था कि 45 रीजनिंग आते हैं और मैं इसमें आराम से 40 कर लूँगा और 5 जो है वो हो सकता है कि ना कर पाऊँ या फिर करूँ तो गलत हो जाए। लेकिन रीजनिंग का जो लेवल मेरे शिफ्ट का था वो बहुत ही अच्छा था और उसमें जो उसमें भी कोडिंग और डिकोडिंग, ठीक है, कोडिंग और डिकोडिंग के जो क्वेश्चंस थे वे बहुत ही खतरनाक थे। उसमें जो अल्फ़ाबेटिकल कोडिंग डिकोडिंग थी वे बहुत ही टफ थे और समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा रूल उसमें फॉलो हो रहा है। कई सारे क्वेश्चंस कोडिंग डिकोडिंग के अल्फ़ाबेटिकल वाले मेरे छूट गए और मैंने बाद में पता किया तो कई सारे बच्चे थे जिनसे मैं बात किया, उन लोगों ने उन लोगों को भी बहुत तकलीफ़ें हुई उन क्वेश्चंस को करने में, ठीक है। और दूसरा चीज़ है वे आ रहा है आपका ब्लड रिलेशन, ठीक है। ब्लड रिलेशन से लगभग आपके चार से पाँच क्वेश्चन आ, आ रहे हैं, ठीक है। और फिगर से कि कौन सा फिगर मैच कर रहा है उससे लगभग तीन से तीन से चार क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। और अगर हम और बात करें तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपका सीरीज से जो है, ठीक है, सीरीज से जो है लगभग सात से आठ क्वेश्चन आ रहे हैं। तो सीरीज से सात से आठ आठ क्वेश्चन, कोडिंग से आपका लगभग दस से बारह क्वेश्चन, ठीक है, ब्लड रिलेशन से लगभग चार से पाँच क्वेश्चन और फिगर से भी लगभग आपका चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं, ठीक है। आपका जो क्लॉक है या फिर डेट है उसमें क्वेश्चन नहीं आ रहा है। अब बात करेंगे इंग्लिश की कि इंग्लिश में क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे हैं। तो इंग्लिश में पहले फाइव प्लस फाइव अर्थात पाँच पैसेज के क्वेश्चंस आ रहे हैं और पाँच क्लोज क्लोज के टेस्ट के, जिसको आप आराम से कर लेंगे। और लगभग फोर फोर, ठीक है, चार आपके नरेशन आ रहे हैं और चार एक्टिव पैसिव आ रहे हैं, जिसको आप आराम से कर लेंगे क्योंकि बहुत डीपली इसके लिए नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और फिर हम हम बात करेंगे एंटोनिम्स सिनोनिम्स की, तो लगभग तीन से चार क्वेश्चंस एंटोनिम्स और तीन से चार क्वेश्चंस ही सिनोनिम्स भी थे, ठीक है। चूँकि क्वेश्चंस जो है इधर उधर रहते हैं इसलिए एग्जैक्ट डाटा याद करना मुश्किल है, ठीक है। तो मैं आपको एक अनुमान बता रहा हूँ कि यहाँ से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं। पी क्यू आर के लगभग भी चार क्वेश्चन के आसपास थे पी क्यू आर के, और वाक्य फिलिंग द ब्लैंक्स के लिए से भी क्वेश्चंस लगभग पाँच से छः क्वेश्चंस थे फिलिंग द ब्लैंक्स के लिए कि कौन सा फिलिंग द ब्लैंक्स सुटेबल होगा। और सबसे अलग बात बताएं तो एक इसमें आ रहा था स्पेलिंग एरर का, ठीक है। जैसे मान लीजिए प्रिंसिपल होता है तो एक प्रिंसिपल में प्राचार्य होता है और एक प्रिंसिपल में सिद्धांत होता है, तो इन दोनों का एक एक सेंटेंस में यूज़ करना था कि कहाँ पे कौन सा प्रिंसिपल यूज़ होगा, ठीक है। तो ऐसे आपके स्पेलिंग एरर के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है।
अब हम बात करते हैं कि किस सेक्शन पे आपको ध्यान देना चाहिए। तो अगर आपका अभी एग्ज़ाम नहीं है, नहीं हुआ है, ठीक है, और आपका एग्ज़ाम जो है दो, दो तीन दिन बाद है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कंप्यूटर को पढ़िए, ठीक है, आप कंप्यूटर को अच्छे से पढ़ लीजिए। और दूसरा जो आपको ध्यान देना है वो है कोडिंग डिकोडिंग। कोडिंग डिकोडिंग के लिए आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, जितनी भी कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आपको मिले उसको प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आप जल्दी से वहाँ पे पकड़ पाएँ, ठीक है। और अपना आप टाइम वेस्ट कोडिंग डिकोडिंग पे वेस्ट मत कीजिएगा। आप कोशिश कीजिएगा कि रीजनिंग को सबसे लास्ट में टच करने का, ऐसा कहीं ऐसा ना हो कि रीजनिंग के चक्कर में आपकी हिंदी के या फिर इंग्लिश के क्वेश्चन छूट जाएँ, ठीक है। अब हम बात करें कट ऑफ की कि क्या कट ऑफ जा सकती है मेरे अनुसार, क्योंकि मैंने एग्जाम दे लिया और मैंने देखा है कि लेवल कैसा है। तो जो कट ऑफ की अगर बात करें तो आप जानते हैं कि पिछली बार जो कट ऑफ गई थी वे आपकी वन एट्टी में जो है, जो वन एट्टी हो रहा है इसमें लगभग वन थर्टी के आसपास थी, ठीक है। तो इस बार भी यही रहने वाली है। आप सोचेंगे कि इस बार सीटें कम है, लेकिन आ, आप वो भी वही कट ऑफ बता रहे हैं। तो बता दूं कि इस बार जो लेवल है एग्जाम का वो तगड़ा है, ठीक है। जो लेवल है पिछली बार से अप है, तो कट ऑफ जो है वही रहेगी। हालांकि चार साल का गैप है जिससे कंपटीशन बढ़ा है, लेकिन जो क्वेश्चन का लेवल है वो भी उसी, उसी हिसाब से बढ़ गया है। तो one thirty, one twenty five आपके लिए सेफ स्कोर रहेगा। और फाइनली अगर कट ऑफ की बात करें तो वन फिफ्टी इस बार भी सेफ रहने वाला है। बेस्ट ऑफ लक, आप आज अपना एग्जाम अच्छे से दीजिएगा। और आज का जो वीडियो है हम इसी के साथ समाप्त करते हैं। और तेईस तारीख की सेकेंड शिफ्ट की जो है इसका एनालिसिस भी हम आपको जल्दी प्रोवाइड करवाएंगे, क्योंकि आज मेरे एक दोस्त का एग्जाम था, मैं उससे पूछूंगा कि कैसे क्वेश्चन आए और आपको एनालिसिस दिया जाएगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।